इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Bjain Cicuta Virosa Mother Tincture ऐंठन, मरोड़, खोपड़ी एक्जिमा, सूजी हुई स्तन ग्रंथि, कंपकंपी के लिए एक होम्योपैथिक उपचार है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, Cicuta Virosa को साष्टांग प्रणाम के लिए संकेत दिया जाता है, जो ऐंठन वाले हमलों के बाद अचानक कठोरता, फिर झटके और हिंसक विकृतियों के साथ होता है। दो, ये बच्चों में दांत निकलने के दौरान होने वाली ऐंठन या कीड़े के लिए सबसे अच्छे उपचारों में से एक है। साथ ही यह अत्यधिक और हिंसक ऐंठन के लिए भी सबसे अच्छा उपचार है। तीन, मस्तिष्क या रीढ़ की हड्डी के आघात के प्रभाव के लिए Cicuta Virosa एक अच्छा उपाय है। चार, चेहरे, सिर और शरीर के अन्य भागों पर मोटी, पीली पपड़ी बनने वाली फुंसियों से Cicuta Virosa से राहत मिलती है। पाँच, इसका उपयोग उल्टी, छाती की मांसपेशियों में ऐंठन और आंखों की ऐंठन के लिए भी किया जाता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।